ये है हमारे गुरुजी जो हमेशा लेट आटे है अब बारीशाब तेज़ती हो गई है अब आ रहा है मजा हमारे गुरुजी नील कई को बुला रहा है हमारे गुरुजी जो बाइक किसे चला रहा है आराम परमा चले जा रहा है अब आख आई भानाद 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 बीज रास्ते में राजन की बाइक बंद हो गई यह भई अपनी बकडियों को अप उसकी तरह आवाज लेके बुला रहा है सुनन अपने मोर की आवाज उड़ता हुआ मोर क्या नजारा है भाई है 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 तो वेल्कम बेक नमाई यूटूब चैनल तो फिर से एक नए वीडियो की शुरुवार करते हैं वाट्सप वीडिवल पिपल आयां में आप लोग कैसे हो परता हूं आप में तरह बढ़िया होंगे तो वेड़ावल में इतनी गर्मी हो रही थी बहुत बहुत कर् में फूल बारिश हो रही है मैं आपको दिखा दाम अपने दूम से तो आज गंगोर बादन चाहे हो है और बारिश एक दम बढ़िया होने वाली है तो हम जारे एक छोटी सी राइट कर यहां से हम 15-16 किलमेटर चाहेंगे हो 15-16 किलमेटर आयेंगे बीच में रास्ता करेंग अगे निकलते हैं हमारे गुरुजी अभी आये नहीं है गुरुजी आप आयेंगे तो आपको दिखाऊंगा यह गुरुजी कौन है तो में और मुक्ष आगे निकलते हैं भाईयों सब पीछे जा जाएंगे अब यह मैं आ गया बाइपास रोड उपर सबका इंडेजर करता हूं तो बारिश में राइट करने का अलगी मजा आ रहा तो हमारे गुरुजी इतना लेट आट है और फिर पेट्रोप्रम पर टाइम वेस करते हैं तो यह हमारे गुरुजी जांट आ है यह है लेट में टीप हम चाल लोग तो आ गए और राजन फिर्ट से वापस आने वाला है नहीं नहीं करके वा रहा है हम खड़े है नमस्टे होतल वह भी थोड़ी यह मैं आई रहा है इसनका कि हम नहीं आ रहा हूँ और बात में आ रहा है मैं आपसे मिला था हूँ यह दिखो हां गया बहले नमना करा अच्छु आ निया तो ए घ्ला तो हाँ ए लत्मी नमना के कि बात में क्यों आया है बाड़ी को आ रहेन वोग यह उ और यहा अटने थे लिट वे फोल Slag है क्या हुआ पगल है कि अब यहां से अथारा किलो मीटर ही दूर है अब बारिश हो गई है अब आ रहा है मजा सामने सा बारिश आ रही है इसलिए ये मेरे में पानी पानी हो रहा है अपने धुनला धुनला नगर आएगा तो सामने सा बारिश अपने मुग पर बहुत जोड से लग रही है जंगल के पीच में किसी रोड किसी चमक रही है एक नंबर बहुत डूर तक यह जोड है देखो हमारे गुरुजी के सा बाइक चला रहा है तो बीज रास्ते में बापा की बाइक बन हो गए तो बाराजन धक्का मारता हुआ बापा की हमने थोड़ी सी मदद की तो बापा ने हमको इन्वाइड कर दिया अपने घर को रोड लाख हावा हालो इची यह आदमी इसको मोर कह रहा है यहां सब बकडिया हमोरे भाई लोग खड़े हुए और यहां चोटा सा जर्णा यहां के रास्ते बहुत बढ़िया है ऐसे ऐसे हारे टेरे मोड यहां बहुत बहुत है और बाई चलेने का मज़ा इसमें आता है वह भाई बाई यहां धेल देखने गया और तब राग गई जाबे जाब बाग यहां वहां देखो दिखा मोर जलेंदेरा महादेव बंदीर अब 2 किलोमेटर ही बाकी है किम दिखाए बहुत डूर है अब अमंदीर आने वाला है और पहार चल रहे है पूरी सीधी उची डलान है त्रेस रखनी पड़ीगी है यहां तो उंट भी है सहीं यहां के लोकल ही होंगे जो काम कर रहे होंगे उंट से यह रहा महादेव मंदीप और यहां से सीधी उची सीधी चड़ाई है बहुट बहुट इसीधी चड़ाई है अधा ओहो क्या नजारे हैं दोस्तों आणना जारे देखो अधा बढ़ ते चाले देखो अधा बढ़ तो और रहे है आवज करो नी सुने अपने मौड की आवज तो हेलो गाइज हम जालूंद्रा महादेव पहुच गए और यहाँ आजू बाजू का लोकेशन एक नमबर देखवाँ मंदीर यहाँ छोटी मोशी शीडिया है और महादेव का मंदीर उपर हमारे सभी डोस्तों उपर पहुच गया और आपको पीछे का नजारा दिखाऊं तो पूरे तरह से बाडल छाय हुए है और वहाँ से हम आये थे यह वाला रोड से हम आये थे और पूरा ही लागा देखाऊ ज्यादा कुछ नहीं दिख रहा हुगा तो बारिस के बाडल इतने चाय हुए है महा कालेश्वर वेदनाथ भीमा संकर रामेश्वर नागेश्वर विश्वनाथ रंपकेश्वर केदारनाथ ग्रोनेश्वर और यहां अजीब हो गरीब इंसे डिखने मिल रहे है पर रिसेच कर रहे है बता हो क्या है एक या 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 गूगर्स कर देख हमारे गुरूजी है इसको सब जानकारी होती है इसका नाम है वहाँ यह नदी कौन सी है पता नहीं वह हमने सुना है वहाँ एक छोटा सा पानी के अंदर भी मंदीर है वह मंदीर हमने देखाने है इसलिए हम वहाँ नहीं जाएंगे अब हम उस तरफ राउंड मानने जा रहे है हो सेके कुछ दिख जाए हमको अच्छा चा और यह बारीश फिर से टेज हो गई एक आखरी बार महादेव का दर्शा सामने मोड बोल रहा है अब जा रहे है हम नीचे पुरा से नीचे एक्स्प्लोर करेंगे हमारे सभी भाई नीचे पहुच गया नीचे युड्ड शुरू हो गया है सामने पत्थर पाजी हो गया है बड़ा बड़ात के निचाने नीचाने हर हर बोले हर हर बोले हर हर बोले जगाज खोड़ा एक्स्प्लोर करेंगे करेंगे हमारे सभी अकेले जा रहा है उसको पता नहीं आगे कुछ भी हो सकता है कास को दो पत्थर दी है साय दो सके यहां सेर भी आजाए यहां सी हमने देखे हुए है यह हो जाता है यह चोटा सा जर्णा कुड्डेटी फनल एक नंबर पाणी होगा साय जर्णा यहां यह जर्णा यह जर्णा बहुट मीथा है यह जर्णा एक वाण यह जर्णा यह जर्णा यह जर्णा यह जर्णा किसी जानवर की खाल जी अमर सर्जी ने कहा ये गाई की खाल है सहेट सेजन्या मारा हुगा वहाँ दूर निल गाई है एक बार और एक बार और एक बार और तो उसको बुला बुला यह कोई भी जानवर चला जाएगा हमारे गुरुजी एसे है उसको सब कुछ पता रहता है तो अब मुकेश के पाद जा रहे है अब सिधा गर जाएंगे पहले नास्ता बाणी करेंगे राष्ते में गर जाएंगे बकडिया तो देखो बहुर्ट ज्यादा बकडिया है पहें इसको ठन लग रही है अब यह रहने दे बाइक अंकर अपती महादेव अब यह रही है और अज ते में एक बार रुकेंगे नस्ता बाणी हमारे गुरू जी की बेचने की स्टाइल देखना शर्व्ण हमारे लेकोरिव जादा ब्लाइल के स्टाइल की स्टाइल की स्टाइल हों अब अभी कोद लेखेंगे एक इधि ये अब ये राजन की गाड़ी बन्द हो गही क्या हो अपता नहीं वॉं गाड़ी ओ काली गळी गहीं इंद लगाई अब ये बैक शुरू हो गही को और उनको ने हुआ छोटा सा वोटा क्रोसिंग पिट्टू सा है है गुरुजी तो हमारी फेवरेट जगा महाकारी वेश्कोरान रुखेंगे और चाहे नास्ता करके सुटा बर्पहन चाहेंगे जब बारी शुरुग गई आराम बढ़ता है तो महाकारी ये बेठे है और मुकेश भाई ने बज्जियां मंगाए हमारे गुरुजी को एक गहरी सोच में लगता है आज दिनान्स बिखने वाला है तो हमारे बज्जियां आ गए है ये बज्जियां ये बज्जियां ये बज्जियां अप्रा हलो